आप सभी को प्रणाम करता हूं मैं चेतन मंत्री इस 20 डेस प्लेज में फिर लेकर आये हूं इंडियन कॉंट्रेक्ट एक्ट यूनिट वन का हमारा सेकंड लेक्चर हमने लास्ट वीडियो में जो पढ़ा था वो था टाइप्स ऑफ कॉंट्राइक्ट इसेंचल एलिमेंट इनरजी उसी कॉंफिडेंस के साथ अगला पार्ट हम रेडी कर रहे हैं पढ़ने के लिए और वो है सबसे पहला एक इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन बिडविन वॉइड एग्रिमेंट एंड इल्लीगल एग्रिमेंट आपका अपने दोस्त के साथ जगड़ा हो गया सब अब से पहले तो क्या वोला एक तू होता को नेरे बीच में बुलने आला है कि यह बात हम अधिकतर जगें अपलाई करते हैं मैं स्वागत करता हूं आपका अपने सेकंड वीडियो में यूनिट टू के कंसिडरेशन में जो इसी बात से शुरू होता है कि क्या एक अजनभी क्या कि stranger कभी किसी कॉंट्रैक्ट में interference कर सकता है क्या कभी किसी क्यां किसी कांट्रैक्ट में वह केस पाइल सुट फाइल कर सकता है क्या तो ध्यान रखिएगा यह कोशन सबसे important है examiner के points और तीन तरह से कोशन को पुझा आया दोस्तों सबसे पहला stranger to a contract cannot sue. yes it is correct sentence state the exceptions to this rule इसके exception बताओ second point what are the exceptions to the doctrine of privity of contract direct question doctrine of privity of contract क्या बोलती है दोस्तों वो बोलती है कि तेरे मेरे बीच में कोई तीसरा व्यक्ति कभी ना है हमारे बीच में कोई तीसरा व्यक्ति कभी भी काड़ी न करे मतलब कोड भी बोल रही है यार जिन दो लोगों ने कांट्राक किया है उनके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति कभी भी केस फाइल न करे कांट्राक के तहत यह रूल लगता है और बोलते हैं इसको privity of contract तो हम बंड़ने जा रहे हैं प्रिविटी आफ कॉंट्राक के exceptions और तीसरा तरीका एक और डियर केंबी अ स्ट्रेंजर टूर कंसीडरेशन देयर केंबी अ इस पे आपको कमेंड करने को बोला जा सकता है यह तीन दरह से कोशन आता है दोस्तों ध्यान रखिएगा प्रिविटी आफ कॉंट्राक के exception इस ट्रेंजर टूर कंसीडरेशन हो सकता है डायरेक कमेंड करने को वह सकता है six marks direct question बहुत important single line में हमको यह बात खतम करनी एक्जाम में बहुत ज्यादा explain नहीं करना है cut to cut कितना लिखना है यह आपके सामने screen पर आपको नजर आ रहा है तो sir answer में हम क्या क्या लिखेंगे चलो दोस्तों answer याद करना शुरू करते हैं सबसे पहली line सबसे important stranger to a contract cannot sue this is called doctrine of privity but there are certain exception क्या लिखोगे there are certain exception to this rule in it means it means even a stranger to a contract even a ajnabhi to a contract stranger to a contract may enforce a claim stranger to a contract जो होता है वो अपना claim enforce करा सकता है भले ही वो contracting party ना हो वो दो लोग जिन्हों ने contract किया था उनके अलावा एक तीसरा व्यक्ति एक थर्ड परसन एक बहारी व्यक्ति इसमें अपना case file कर रहा और इसे कौन से cases होंगे चलिए सबसे पहला in the case of a trust सबसे पहला case क्या in the case of trust trust के case में यह example ध्यान से देखिएगा एक है father इसके लिए एक ट्रस्ट क्रियेट किया कैसे father ने immobile property दे दी ट्रस्टी को जिनका नाम था विश्वास राओ इस शर्थ पर इस property से आने वाली income से मेरे minor child को benefit पहुंचना चाहिए देखा जाया तो contracting party कोन कोने Mr. Aman और विश्वास राओ beneficiary governance contract का chain तो अमन चाहता है कि मेरा जो बच्चा है फूल सा chain अमन बहुत chain से मरना चाहता है और बोलता है मेरा जो बच्चा है chain sing उसका कोई बाद में ध्यान रखे मेरी death के बाद ट्रस्टी अपॉइंट हो गया इस case में बाद में मान लो father की death हो गया chain sing को पैसा मिलना बंध हो गया विश्वास राओ ने विश्वास घात किया अब क्या दरे चैन सिंग ने case लगाया तो विश्वास राओ हस दिया you are not a party to the contract chain sing ने बोला but I am a stranger for the consideration यह पूरा contract मेरे लिए हुआ था जिसमें मेरी तरफ से मेरे father already consideration दे चुके क्योंकि विश्वास घात सौरी विश्वास राओ क्या बोलने वाले थे second बात पहली बात तो क्या बोली तू party नहीं है रे contract में तो दूसरी बात क्या बोलते हैं मैं तो तेरे को पैसा दूंगा तू बदले में मुझे क्या देगा तो chain sing very intelligent guy भली minor था उसने बोला मेरी तरफ से already third person consideration दे चुका है मतलब मेरे father consideration दे चुके हैं अगर मैं promise ही हूँ तो मेरे बिहाफ पे कोई और consideration दे चुका है दोनों questions के answer code में बिल्कुल सही गए पहला chain sing भली stranger है बट वो beneficiary इस पूरे contract में he is a stranger to a contract but he is not a stranger to a consideration दूसरा विश्वास राओ ने बोला कि मैं तो इसको दू of trust क्या करेंगे एक beneficiary एक beneficiary जो है अपना right in force करवा सकता है under the trust though he was not a party to the contract between the settler and the trustee कौन है साफ सेटलर यह जो फादर थे he is called settler ध्यान रखिएगा दूसरा case in the case of family settlement जब भी कोई पारिवारिक मुद्दे हो जिसमें settlement हुआ हो ध्यान रखना अगर वो writing में हो तो यह point लगेगा writing में लिखित में होना जरूरी यह बस जो भी term settle हुई थी परिवार के अंदर वो अगर writing में है तो members of the family who originally we are not the parties जो उसमें party नहीं थे इसके बावजूद वो agreement to enforce करवा सकते हैं तो repeat करो पहला था in the case of trust a beneficiary can enforce his right under the trust though he was not a party to the contract between the settler and the trustee similarly in the case of family settlement if the terms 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 are reduced into writing लिखित में होना चाहिए the members who were not originally the party to the contract can enforce the agreement or third one भी बिल्कुल इसी तरह in the case of certain marriage contracts or arrangements इसका example देखो आप ध्यान से एक है अपनी एश्वर्या एक है अपना विवेग एश्वर्या की लड़की का नाम है बबली और विवेग के लड़के का नाम है बंटी दोनों ही minor है ध्यान से देखना case क्या है case इतना सा है कि विवेग ने एश्वर्या को ओफर दि विवेग ने बोला कि एश्वर्या जी जदी आप अपनी लड़की बबली की शादी मेरे बदमाश बच्चे बंटी के साथ करवा देंगी तो मैं बबली को मतलब अपनी होने वाली बहू को डॉटर इन लौ को हर मन्थ 3000 रूपीज फिक्स अमाउंट पे करूँगा ओके यह बंद कर दिया बबली ने चार बार रिमाइंड करवाया विवेग जी बोल रहे है कोन से पेसे किस चीज के पेसे जिसके साथ कॉंटरेक्ट था हो तो निकल लिया बबली जिसका सिर्फेस ही बबली था भागी एक्शन तो रिवालवर रानी जैसे थे उसने उड़ा के विव अपनी लड़की बबली की शादी आपके लड़के बंटी से करवा कर कंसिडरेशन दे चुकी है तो इन केस ऑफ फैमिली सेटल्मेंट इन केस ऑफ सर्टन मैरिज कॉंटरेक्ट और इन केस ऑफ ट्रस्ट इन तीनों ही केसे में कामन बात कॉंटक्टिंग पार्टी कोई दो लोग थे बैनिफीशरी हमेशा अपना हग मांग सकता है सड़ा हक एथ रख यह डिमांड वो कर सकता है फॉर्ट केस इन दे केस ऑफ असाइनमेंट ऑफ और कांट्रैक्सर यह क्या होता है दो पार्टी जहां रखना अपने राइट्स ट्रांसफर कर सकता है किसी नई तो भी यह कांट्राक्ट वालिड होगा कैसे मैं तुम्हारा क्रेडिटर हूं तुमने मुझे एक बिल आफ एक्सचेंज लिखके दिया तुमने वह जो बिल आफ एक्सचेंज दिया मैंने किसी और को इंडोर्स कर दिया चलेगा हां सर पढ़ा है हमने तो अकांट में अब म किसी थर्ड पर्सन पपलू को अपना राइट ट्रांसफर करा कि पपलू जी जाके इस डेटर से पैसा ले लेना यह रहा आपका बिल आफ एक्सचेंज पपलू जब आपके पास आएगा तो आप क्या बोलोगे भाई को ने रे तू काई के पैसे वह बोलेगा आएम देंड करवा सकता है ध्यान रखना पर असाइनमेंट में सिर्फ राइट जाते हैं लाइबिलिटीज ट्रांसफर नहीं होती कैसे क्रेडिटर में हूं तुम डेटर हो पैसे तो मेल हूं या कोई और ले तुम से पर गूट्स कुन देगा फिर गूट्स तो आप ही दोगे पक्का की गूट्स भी हो देगा नहीं नहीं गूट्स तो मैं ही दोगा मतलब असाइनमेंट में मैं अपने राइट किसी और को देता हूं मेरी जो लायाबिलिटीज जो अबलिगेशन से वह मैं ही परफॉर्म करूँगा यह था फॉर्थ केस इन दे केस ऑफ असाइनमेंट फिफ्ट party का agent की तरह behave कर रहा है किसी third party के agent की तरह behave कर रहा है it will result in a binding obligation towards the third party third party के लिए binding obligation cover किया जाएगा तो ध्यान रखना acknowledgement में एक व्यक्ति अपने conduct से अपनी हरकतों से अपने action से accept कर लेता है कि वो किसी और के बिहाफ पे किसी और के लिए agent बन चुका है किसी third party के लिए work कर रहा है तो ऐसे में ऐसे में ध्यान रखना वो bind होता है it would result in a binding obligation towards the third party उस third party के लिए भी ये binding obligation में cover होता है next in the case of covenant running with the land acknowledgement का बहुत simple सा example आपके सामने रख रहा हूँ जय को वीरू को 50,000 रुपे देने थे जय बहुत दिनों से उसकी दुकान पर जानी पा रहा था जय का एक दोस्त आया गबर सिंग गबर से इसी बात हो रही थी और जय ने बोला रही और मुझे वीरू को 50,000 रुपे पहुंचाने है गबर ने बोला मैं उधर ही जा रहा हूँ मैं दे देता हूँ अब ध्यान से सुनना जय ने वीरू को फोन लगाया वीरू और गबर की बात करा दी बात क्या हुई तैय हो गया कि जय जो है 50,000 रुपीज गबर को देगा और गबर यही पैसे ले जाके वीरू को ट्रांसफर कर देगा हो गई बात तैय हो गया सब कुछ हो गया इसने एकनॉलेज करा कि इसके पास 50,000 रुपीज है और यह थोड़ी देर में बस वीरू की शॉप पे आने ही वाला है वीरू दुकान के बाहर इंतजार कर रहा था गबर आ रहा था वीरू खुश वा आज तो 50,000 रुपे आएंगे वीरू देख रहा है, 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 गबर तो चला गया गबर चला गया गबर ने पैसे ही नहीं दिये, गबर तो चला गया जबकि वो एकनॉलेज कर चुका था वीरू को आया घुसा, वीरू ने वोला ये पैसे मुझे दे धागूर तो नहीं माना यह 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 क्या करें ये तो बैमानी पर आ गया गबर क्या गेंज़ जब वो केस लगाने गया गबर ने वोला ये भाई पैसे तो मैंने जैसे लिये थे, कॉन्ट्रैक्ट तो हम लोगों के बीच का था तू होता कोन था पर उस समय गबर एजेंट हो गया था किसका वीरू का तो वीरू का हग बनता है अपने एजेंट से पैसे वापस लेने का इसने अक्नौलेज कर दिया था इसी लिए ये इस कांट्राक में बेनी के रोल में आ गया था वीरू वीरू अपना हक मांग सकता है 50,000 रुपीज रिकवर कर सकता है गबबर से गबबर यह नहीं बोलेगा कि मैंने पैसे जाय से लिए जाय को केस लगाने दो इस इट क्लियर नेक्स पॉइंट है हमारे पास कोवनेंट्स रनिंग विद दे लेंड और यह पॉइंट बहुत दिक्कत देता है बच्चों को समझने में बड़ी दिक्कत आती है क्या केस है सर केस समझते हैं इसको थागुर साब एक बहुत बड़े जमिदार थे बहुत सारी उनके पास खेती की जमीन थी उन्होंने अपनी जमीन मुकेश अम्मानी को बेचने का फैसला गिया मुकेश अम्मानी जियाए 100 करोण में डील हो गई पर लेकिन किंतू पर अंडीशन थी वो प्रना है तो सिर्फ खेती ही हो पाएगी खेती के अलावा कोई और अक्टिविटी उनके लिए पर्मिटेड नहीं थी एग्रिमेंट साइन हो गया साथ एग्रिमेंट हो गया, कन्फर्म हो गया, पेमेंट आ गया, सब कुछ हो गया थोड़े समय बाद ठाकूर साब भगवान को प्यारे हो गया, भगवान के पास चले गया मुके शम्बानी जी को लगा, यहो, now I am alone अब वो पार्टी चली गई जिसके साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, मुझे कौन रोकेगा, कौन टोकेगा उन्होंने सोचा मैं इस पर कमर्शिल एक्टिविटी शुरू करें जा रहा हूं, कमर्शिल एक्टिविटी शुरू करूंगा बट, इनका लड़का, जिनका नाम था छोटे ढ्धाकूर, छोटे ढ्धाकूर को जैसे ये बात मालूम पढ़ी उन्होंने मुकेशंबानी पर केस लगा जिए मुकेशंबानी जी हस रहे हैं वे तू पगले है कौन तू थर्ड पार्टी है तू इस्ट्रेंजर है कॉन्टेक्टिंग पार्टी तो में और तेरे पापा थे यहां पर ठाकुड साब बोल रहे हैं मुकेश जी आप मात खा गए कोवनेंट्स रणिंग विद दे लेंड का आपने शायज इंडियन कॉंटर केक्ट का पॉइंट ना आपने पढ़ा ना आपके लॉयर्स ने वरना ऐसी बात नहीं करते क्या है कोवनेंट्स वाला पॉइंट जब भी कोई व्यक्ति अपनी जमीन बेचता है या खरीटता है यहां को ने मुकेश अंबानी जी विद दे नोटिस उनके पास इस बात की जानकारी थी कि ऑनर आफ दी लेंड जमीदार साफ ठाकूर साफ इस बाउंड बाइ सर्टन ड्यूटी उस जमीन से जुड़ी हुई कुछ ड्यूटी से बाउंड है जैस इनको कोवेंट्स बोला जाता है रेस्ट्रिक्शन बोला जाता है कोवेंट्स अफेक्टिंग दे लेंड में बाइद सक्सेसर अब दी सेलर आज छोटे ढखुर साफ जिनका कोई लेना देना नहीं था इस पूरे कॉंट्राक्ट में वह मुकेश अम्मानी जी को रोक सकते है कि मुकेश भाई गलत बात ऐसा नहीं होगा ये गड़बड हो जाएगी कोवेंट्स वाला पॉइंट आपके उपर अभी भी अपला है मैं स्ट्रेंजर हूं इसके बावजुद आपके केस फाइल कर सकता हूं और आखरी हमारा है कॉंट्राक्ट एंटर्ट थू एन मुकेश भाई की एक्जामपल ले वापस है कोन मुकेश भाई अपने मुकेश हमवानी जी अब वो जीयो की सिम क्या दुकान-दुकान बेच रहें नहीं नाहीं सर उनके एमपलॉई उनके एजेंट्स ये काम करते हैं आपने किसी लोकल शॉप से भी एगर जीयो की सिम खरी ही कांट्राक्ट हो गया मैं पैसे नहीं धे रहा हूं एजेंट के सकरे ठीक है वो करना चाहे है करे वह तो कांट्रेक्ट्ट links करेगा तो बी चले क्योंकि adean principle के भी हाफ पर ही एक्ट करता है एजेंड ने सारी Pआवर्स प्रिंसिपल से ही लिए प्रिंसिपल की अथ्रिटी से ही उसने कॉंट्रैक्ट मुझा से मुझ रूदा ते ध्यान किम ना प्रिंसिपल मेरे अगेंस्ट में काम किया हो और इंदनेम ऑफ प्रिंसिपल किया खुद्क नाम पर गॉन्ट्राक्व नहीं होना चिह कउंट्रेक्ट हो तो एकषे केस में फिरींसिपल भली इस्टेंजर हो वह केस पाइक कर सकता यह हैं आपके जबर्दस साथ cases पहला repeat करो मेरे साथ वापस से पहला in the case of trust दूसरा in the case of family settlement तीसरा in the case of marriage contract marriage arrangements fourth one is in the case of assignment of a right या of a contract फिफ्ट वन acknowledgement और इस्टोपल acceptance कर ली sixth one covenant running with the land और आखरी agents ने जितने भी contract किये तो हम बोलेंगे contract entered into by the agent एक एक लाइन दो दो लाइन से जादा इन पर आपको समझाईनी में important words सारे एक बार फिर से बोल रहा हूं ट्रस्ट में बोलोगे beneficiary can enforce though he's not a party family settlement में terms reduced into writing members not originally part can enforce तीसरा marriage contract बहुत simple मन से लिखना है फोर्थ assignment में क्या लिखना यह वर्ट चाहिए में बैनिफिट अंडर a contract is assigned यह वर्ट चाहिए मुझे असाइनी जरूर यह ट्रांसफरी मत लिख देना असाइनी लिखना रिसीवर भी मत लिखना असाइनी can enforce the contract चाहिए फिफ्थ acknowledgement प्रॉमिसर acknowledges himself as an agent of a third party तो वो third party अपना right enforce करवा सकती है covenant के केस में successor of the seller भी enforce करवा सकता है और आखरी entered by the agents जो contract होंगे उसमें principal enforce करा सकता है बशरते दो बाते पहला agent has acted within his authority दूसरा entered on the name of principal contract जो हुआ था वो principal के नाम पे हुआ था यह सबसे important question है direct आएगा six marks में question three जो हमने अभी end किया वो बहुत important part था इसी तरह एक और question जो हम जानते है important exam angle से वो है without consideration क्या कोई contract होगा ना सर section 10 में तो हमने पढ़ा है कि there should be some consideration उसके बिना एक agreement contract तक की आत्रा अपनी पूरी नहीं कर सकता अब क्या करें सर question ही है no consideration no contract yes this statement is absolutely correct बिना consideration के कोई भी contract नहीं होगा लेकिन लेकिन क्या इसके भी कुछ exception हो सकते हैं हर law में कुछ नो कुछ exception जरूर होते हैं इसी तरह यहां भी कुछ exceptions हम पढ़ने जा रहे है question exam में कैसा आएगा सर question इसी तरह आएगा no consideration no contract comment एक तो यह और एक direct आएगा for a valid contract there must be consideration between the parties are there any exceptions तो दोस्तों अब हम यहां से वह पार्ट रेखने जा रहे हैं जिसमें बीना consideration के भी यह contract बिलकुल valid होगा घ्यान से सुनो पहली लाइन क्या लिखने सर वही every agreement to be enforceable by law must be supported by a valid consideration every agreement to be enforceable by law must be supported by दो वर्ट आपको यहां से मिल गए पहला enforceable और दूसरा supported supported by a valid consideration यह लाइन तो हमेशा लिखेंगे an agreement made without any without वर्ट से शुरू करो बोलो मन से without any consideration is void यह मन से लिखेंगे यह sentence मन से जाएगा a gracious promise may form a subject of a moral obligation यह तो आप जानते हो graciously आपने किसी को दान दे दिया किसी बैगर को किसी भिकारी को ऐसी एक रूपया दे दिया आप बदले में उससे नहीं बोलते हैं कि यह 10 दुआ दे मेरे को तो यह एक रूपया काम करेगा ऐसा नहीं बोलते क्योंकि यह moral obligation था आपका आपने पूरा किया यह moral obligation जो होता है it may not result in a legal responsibility ध्यान रखना तो moral obligation आप शुरू में पढ़ चुके हो जितने भी जितने भी शोशल religious, promistic, personal होते हैं उनको हम enforceable नहीं मानते बट यहां पर अब आप पढ़ने जा रहे हो section 251 में कुछ exceptions जिसमें बिना consideration के भी contract valid माना जाएगा सबसे पहला agreement made on account of natural love and affection अब इसके points क्या थे याद करो सबसे पहला एक father अपने अगर son को कोई वसीयत लिखके देता है out of natural love and affection एक husband अपनी wife को out of natural love promise करता है क्यार मैं तुझे से बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुझे कुछ देना चाहता हूँ, suppose उसने बोल दिया, हर महीने 10,000 रुपे दूगा सर हमने पढ़ा था, यह तो domestic agreement है, यह enforceable नहीं होता है, yes, but यहाँ पर एक husband ने जो अपनी wife को promise किया, वो कब enforceable हो सकता है, चाहे उसमें कोई consideration ना हो, चाहे यह domestic nature का agreement आपको feel होता हो, कब कब, पहली condition, ध्यान से सुनना condition क्या क्या होंगी, सबसे पहला, it should be in writing, agreement जो भी यह writing म होना चाहिए, दूसरा, यह notarized होना चाहिए, registered होना चाहिए under the law, third one, यह जो दिया गया, यह out of natural love and affection था, स्वाभाविक प्रेम वहिस नहें, जबर जस्ती का प्रेम नहीं, हमेरा जो मन से, इच्छा से, जो किसी से प्यार करें, इसनेह करें, उसकी बात कर रहें, fourth one, between the parties, ज ध्यान रखना, near relation बोला है, blood relation word use नहीं किया, जो near relation to each other है, उन parties के बीच में यह contract enforceable होगा, even if there is no consideration, तो अगर एक फादर ने अपने सन को बोलते हैं, हमें 10,000 रूपीज या 1,00,000 रूपीज या हमें property तुमारे नाम करता हूँ, it should be in writing, registered, out of natural love and affection, and parties are standing in near relation, उनका करीब का र रिष्टा है, ये चार condition पूरी होते से ही, out of natural love and affection जो होगा, वो valid माना जाएगा, तो सर, क्या हर करीबी रिष्टा, प्यार भरा होता है, सर ऐसा होता है, तो दो भाईयों में कभी जगडे नहीं होते, फादर और सन में कभी जगडे नहीं होते, husband wife में कभी तलाक नहीं होते इसका मतलब, क्या करीब का रिष्टा, near relation इस बात की guarantee देता है, कि इन दोनों में natural love and affection हो, ना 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 सर, तो एक्जाम में ये case आ सकता है, ध्यान से सुनना, कि husband और wife के बीच में contract हुआ, husband ने एक लाख रूपया या 10,000 रूपया पर मन देने की बात तो कर ली, पर husband ने इसल मैं देवी तेरे को 10,000 रूपय महिना दूँगा, तू मेरे पर ये अत्याचार बंद कर, अब बताओ, क्या ये agreement valid है, ये without consideration हुआ पर ये valid नहीं क्योंकि, इसमें near relation तो है, ये registered भी है, ये writing में भी है, लेकिन, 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 उन दोनों के बीच में love and affection missing है, तो ध्यान र आपके घर में आग लग गई थी, कोई आपके घर में कूदा, उसने आपके बच्चे की जान बचाई, आपने खुशी खुशी उसको बोल दिया, भाई मैं तेरे को एक लाक रुपे दूँगा, उसने बोला, नहीं नहीं, मैंने पैसे के लिए किसी की जान नहीं बचाई, पर आपने आगे बढ़के बोला नहीं मैं तो दूँगा तो चार बाते ध्यान रखना अब ध्यान रखना आप अपनी बात से पलट नहीं सकते यह बोलकर कि इसमें consideration सी मेरी तरफ से जा रहा है उसकी तरफ से तो कुछ भी नहीं बेसिकली यहां past consideration होगा पर सर्फ past consideration में तो request होनी चाहिए वो आग में कुदा बिना किसी request के yes इसी लिए इसको exception में put up किया गया कि past consideration जो बिना request के वो यहां आकर valid हो सकता है देखो कैसे चार condition क्या क्या है पहला services voluntary ली दी गई थी वो आग में जबर जस्ती कुदा मैंने तो नहीं बोला था rendered for the promissor मेरे लिए कुदा वो ठीक है मेरे बच्चे की जान बचाने के लिए आपके बच्चे की जान बचाने के लिए कोई आग में कुदा वहां तक ठीक है तीसरा हम उस समय existence में थे हां मेरे साम compensation का promise कर दिया मतलब promissor must have intended to compensate the promise चार कंडिशन रिपीट करो पहला services rendered voluntarily दूसरा service जो रेंडर के गई थी वो for the promissor थी तीसरा at the time of service he must be in existence प्रॉमिसर था और चो था प्रॉमिसर ने आगे बढ़के बोला था मैं तुझे एक लाग दूंगा प्रॉमिसर must have intended to compensate the promise सी ध्यान रखना बिना consideration की मुझे उसको एक लाग देना पड़ेगा मैं यह नहीं बोल पाऊंगा कि यह पास consideration का case भी नहीं बन रहा मुझे उसको यह पैसा देना पड़ेगा थर्डवन promise to pay time bar debt आप जानते हैं इंडिया में एक limitation चलता है जिसमें तीन साल के बाद आप किसी खालिया तीन साल बिद गया आप उस पे case फाइल नहीं कर पाए अब उससे recovery नहीं कर सकते एक दिन रात में अचानक डेटर की आत्मा जागी उसने रितिक रोशन का एक गाना सुन लिया कि खाली हाथ आए थे हम खाली हाथ जाएंगे अब जैसी उसको यह बात यादे उसने बोला अरे यार मैंने बहुत सारे creators का पैसा खाया है अगले दिन सुबह उठते से उसने हर creator को फोन किया रेक लेटर लिक के भीज़ दिया वो जितना पुराना पैसा है ना वो जो टाइम बाट डैप्ड है ना जिसको तीन साल हो और आप मुझसे वसूल नहीं कर सकते वह मै अग्रिमेंट मेड इन राइटिंग धियान रखना डेटर से लिखित मेले ना साइंड बाइड़ देटर और इस एजेंट यह किस चीज के लिए तुपे आइदर हो ली और इन संपाट अदेप्ड विची इस टाइम बार्ड धियान रखना डैप्ड कोन सा है ताइम बाद लिमिटेशन आक्ट ने उसको रोक रखा है तो दो में वर्ट ची मेरे को इन राइटिंग साइंड बाइड देटर टाइम बाद इन से आपका सेंटेंस बन जाएगा फॉर्थ वन कॉंट्रेक्ट ऑफ एजेंसी के लिए सेक्शन 185 बोलता है नो कंसिलेशन इस नीड़ेट आप मेरे एजेंट मनना चाते हैं मैं आपको कुछ नी दूंगा अभी आप मेरे एजेंट मन जाओ कॉंट्रेक्ट कर लेते हैं बस इतना सा होता है फिफ्ट गिफ्ट यह भी सिंपल एक्जामपल है 25 सेक्शन का एक्स्प्लेनेशन वन बोलता है अगर फादर ने अपनी सार ... दिया डोनी को अब बदले में आप यह बना कि ड्रवी ने तो ढैंश दिया यह यह चांट्रैक्ट वालीड मान जाए गा भले ड्मान ने अपनी इच्छा से ड्रोण इको कुछ दिया और डूनी ने बदले में कुछ भी नहीं दिया तो इस यह लाइन ध्यान रखना इन कुछ नहीं विया नहीं बस एक कंडिशन रखना रिटर्ण एंड रजिस्टर्ड क्या वर्ड है रिड़न एंड रजिस्टर्ड यह दो वर्ड बहुत इंपॉर्टन दे नेक्स पॉइंट है हमारा बेलमेंट बेलमेंट दो तरह का होता है एक ग्रेचुश एक नॉन का कॉंट्रेक्ट होता है सेक्शन ध्यान रखना 148 जिसमें यह पॉइंट कवर होता है कि नो कंस्ट्रेशन इस रिक्वाइड तो फॉर्म दे कॉंट्रेक्ट ऑफ वैलमेंट नेक्स्ट हमारा आखरी चैरिटी ओके अरे दान है यह तो यार सर दान में तो कोई किसी को लाइ कारण जैसे तुमने बोला गा एक लाख रुपे दूंगा इस मंदिर की सीडियां बनवाओ पंडित खूश हो गया उसने आपके कहने पर अपनी तरफ से पैसा लगा दिया और उसने वह सीडियां वह स्टेर्स पूरी कंस्ट्रक्ट करवा दी फिर वह आपके पास आया कि मा हमारे केने पर सिडिया बनवादी पैसे लग रहे हैं पैसे देने पढ़ेंगे कांट्रक्टर को वह आप मना कर रहे हो चैरिटी यह साब है तो दाने इच्छा होगी तो देंगे नितों नहीं देंगे तो ध्यान से सुनना लॉने क्या बोला लॉने बोला कि यदी कोई प्र प्रॉमिसी ने लाइबिलिटी ली किसके भरोसे तुम्हारे भरोसे पर आक्ट कर गया तो फिर ऐसे में कॉंट्रैक्ट माना जाएगा अब आप अब्जिक करोगे सर हम तो एक लाख रूपे देरें बदले में क्या मिल रहा है दुआएं मिल रही है नहीं नहीं बदले में कुछ नहीं मिले इसके बावजू दिये कॉंट्रैक्ट वैलिड माना जाएगा बिकॉस अंडर्टेकन दी लाइबिलिटी ऑन दी प्रॉमिस ऑफ पर्संट हूं इस रैडी तो कॉंट्रिब्यूट तुदा चैरिटी यह बात आपको ध्यान रतना पड़ेगी और केस आपको कुछ नहीं कि to form a valid contract constitution must be adequate ना ना सर अब समझ गया constitution adequate नहीं होना चाहिए constitution adequate नहीं होना चाहिए उसकी कुछ value it must be of some value but it should not be of proportionate equivalent value it should not be of approximately equivalent value it should not be of a particular value यह बात हम already हमारे इस answer में पढ़ चुके थे और यह मैंने answer आपको ready करवाय था फिर भी ICI ने इस answer में थोड़ ऐसे changes किये lines में इन lines को अगर आप देखोगे तो एक दो line इसमें बदली मिलेगी देखिए कौन-कौन सी line इसमें से उन्होंने change किये पहली line में उनने बोल दिया contract should be supported by मैं main words लेता हूं तो आपको answer दो मिनिट में आद होगा पहला contract must be supported by constitution supported word important हुआ so long as constitution is there the court are not concerned about its adequacy या court are not concerned to its adequacy बस होना चाहिए it should be of some value यह तीसरा word हो गया adequacy is for the parties not for the court क्यासे बहिए parties to the contract decide the adequacy of the constitution and not the courts यह case था Bolton vs. modern में इसलिए code को इससे कोई मतलब निए कि consideration adequate है यानि consideration होना चाहिए कितना है इससे code को कोई sense नहीं है इसके बाद आप वही लिख सकते हो जो आपने आगे पड़ा कि consideration must be something which the law attaches value though it may not be equivalent in value to the promise made तो लाइए पहले paragraph में क्या क्या सीखा contract should be supported by consideration so far as the constitution exists this court will not raise its question about its adequacy तीसरा हम बोलेंगे provided it is of some value सांतिस हम बोलेंगे कि adequacy of the constitution is to be decided by the parties and not by the court it is not the matter of the court court तो क्या देखेगी it should have some value though it is not equivalent in value to the promise made explanation 2 to section 25 और क्या आगे कहानी बताता है यह बोलता है कि अगर agreement में consideration adequate नहीं भी है तो भी हम consent free मानेंगे तो क्या बोला गया हम parties की consent free मानेंगे हम यह इसको void नहीं मानेंगे कि भाई consent नहीं थी if consideration is not adequate तो line क्या होगी agreement to which consent is freely given agreement to which consent is freely given will not be treated as void will not be treated as void merely सिर्फ इसलिए क्योंकि consideration adequate नहीं पर पर आपको याद होगा कि अगर वो बहुत बुरी तरह से कम है सो रुपे की चीज़ को दस रुपे में बेच रहा है एडिक inadequacy may be taken into consideration by the court in determining whether the consent was free or not court कभी-कभी inadequacy को consideration में ले सकते और यही बात हमने यहां पर पड़ी थी इसमें हमने shockingly less word पकड़ा था alleges word पकड़ा था तो आप यह paragraph भी लिख सकते हो यहां पर बहुत परफेक्ट था if it is shockingly less and the other party alleges that his consent was not free it may be taken as evidence in support of his allegation yes it is line आप लिख सकते हों यह था दोस्तों हमारे तीन important question पहला stranger cup case कर सकता है दूसरा बिना consideration के contact का valid है और तीसरा adequacy दोस्तों next वीडियो में फिर हम मिलेंगे एक और interesting topic के साथ और पूरा तरह से याद करेंगे ताकि हमारा यह जो law वाला पार्ट है इसमें maximum score कर सके तो मैं आपसे फिर वीडा लूँगा next video में फिर मुलाकात होगी अपना ध्यान रखिएगा रादे रादे